जै जोहार नमस्कार संगवारी हो स्वावया थे आप सभी का दैनिक 36 गर चैनल पर 36 गर प्रदेश की आज की जोभी महत्पूर खबरे निकल कर आ रही है एक एकर के सभी महत्पूर बड़ी खबरों के बारे में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं सबसे पहली बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर सिलगेर से सर के गुड़ा तक आंधोलन पहुच चुका है पुलिस फाइरिंग में मारे गए ग्रामीडों को सद्धाजली देने के लिए हजारों की संख्या में लोग पहुचे हुए थे कैम के विरोध में नारे बाजी की और कहना है कि जल जंगल जमीन यहाँ पर नहीं देने वाले हैं 36 गड़ के बीजापुर सुकमा बॉडर परिस्तित सुलगेर की तपिस पड़ुसी गाव सर के गुड़ा तक पहुच गई है हजारों की संख्या में पहुचे ग्रामीडो ने बीते दिन पुलिस फारिंग में मारे गए ग्रामीडो को सद्धाजली दी वही पुलिस प्रसासन के साथ बनाय जा रहे पुलिस कैम्प के खिलाफ नारे बाजी भी की है ग्रामीडों ने कहाए कि वहाँ कैम्प और उद्योग पतियों के लिए अपने जल, जंगल और जमीन नहीं देने वाले है ग्रामीडों ने इसके लिए वहाँ पर विशे सभा का भी आयोजन किया गया था नाकाबंदी और कंटेन्मेंट जोन की बंदीज भी यहाँ पर काम नहीं आई है और एक भीसर दर्दनाख हाथसा हुआ है 36 गड़ के रायपूर में जहाँ पर पीकप और ट्रक में भीड़न की बज़े से बच्ची समेत कुल 5 महिलाओं की मौत हुई है सादी समाहरों से वापस लोट रहे थे सभी 36 गड़ के रायगर जिले में 100 मार को भीसर हाथसा हो गया यहाँ पीकप और ट्रक की टकर में एक बच्ची और कुल मिलाकर के 5 महिलाओं की मौत हो गई जबकि 20 लोग घायल हुए है जिनमें एक युवक की हालत फिलाल गंभीर बने हुई है जानकारी के मताबिक सभी लोग एक सादी समाहरों से लोट रहे थे इसे तुरान दोपर 3 बज़े सामने से आरी ट्रक के साथ पीकप की आमने सामने टकर हो गई हाथसा धरम जैगर ठाना के सीसरिंगा के पास बताया जा रहा है वहीं मृत को के नाम में मतुरा बाई राठिया, सोनम राठिया, बिलासा बाई राठिया, देवली बाई राठिया और केसरी भाई बालमती राठिया बताया गया है कुल मिलाकर के 6 जो महिलाएं है इनकी मौत हुई है जिनमें एक किसोरी बच्ची भी सामिल थी अब बात करते हैं ठत्तर ग्राम पंचायतों में करोडों के घोटाले के बारे में जहाँ पर सडके बनी कांजी हाउस बना बाकी की स्टेशनरी खरीदी वही कॉंग्रेस नेता का कहना है कि लॉक्डों में बोगस फर्म को भुक्तान किया गया है कलेक्टर से इस बावत सिकायत भी करी गई है 36 गर के गोरेला पिंडरा मरवाही जिले की ग्राम पंचायतों में हुए विकास कारे सवालों के घेरे मया गए हैं इन ग्राम पंचायतों में सडके कांजी हाउस बनाने के साथ साथ अन्य विकास कारे हुए हैं जब कि अप सत्ताधारी पार्टी कॉंग्रिस के निताओं ने इन में घोटाले का आरोप लगा दिया है। फरजी तरीके से रुप्यों के भुगतान की भी जानकरी सामने आई है। और पानी का प्रबंद किया गया है। मुख्यमंतरी बगेल ने कि सानो तथा पसपालको के नाम अपने संदेश में कहा कि बरसात के दिनों में पसवों में गलगोटू और एक टंगिया की बीमारी होती है। इसे बचाव के लिए अपने पसवों को टीका जरूर लगवाएं। कॉंग्रेस अध्यक्ष नहीं चाहते हैं पूर स्वराब बंदी मोहन मरकाम ने कहा स्वराब आदिवासियों की रिती रिवाज और नेम का हिस्सा है। यहां स्वराब बंदी हुई तो मुस्किल होगी सामाने छेत्रों में लागू करे सरकार। मंत्री इन सवालों पर जवाब देने से बच रहे हैं। कई मंत्री इस बीच बहरे भी बन जा रहे हैं। इनके जो रुख है वो आप इस बात का अंजाज लगा सकते हैं कि आखिरकार 36 गड़ में सराब बंदी होगी भी या नहीं। और अब बात करते हैं 36 गड़ के हरबल उतपाद के व्याबारे में जहां पर अमेजॉन पर होते ही लॉंच होते ही ये जो 36 गड़ के सभी हरबल उतपाद हैं बिग गय थे। कुछी घंटों में स्टॉक करंटली अनवेलेबल बताया जा रहा था। द्रसल ऑनलेन प्रेप्फार्म अमेजन पर बिक्री के उत्रे 36 गड़ के हरबल उतपाद की धूम मची हुई है इन्हें लॉंच किये जाने के कुछी घंटों के भीतर इतने अधिक ओडर हुए कि वि पर बिक्री के लिए 36 गड़ राज लगु वनपस संग द्वारा अमेजन से करार किया गया है। दो लाक लोगों को टीके लगाय जा रहे हैं। विसे सत्यों का मानना है कि अगर इस सरफतार से टीका करण होते हैं तो 30 जुलाई तक यहां के 3 करोड में से 1.5 करोड से जादा लोगों को टीके लग जाएंगे। असाइन्मेंट के नमबर नहीं जुड़ेंगे। पुराने फॉर्मूले से ही रिजल्ट जारी होगा। ऐसले 25 जुलाई तक इसके नतीजे जारी हो सकते हैं। 12-36 गर बोर्ड में असाइन्मेंट के नमबर माने नहीं होंगे। रिजल्ट में इनके भी नमबर नहीं जुड़े जाएंगे। पुराने फॉर्मूले से यानि थियोरी और प्रेक्टिकल प्रोजेक्ट के आधार पर ही नतीजे जारी किये जाएंगे। माधवी खिक्षा मंडल ने इसके आधार पर रिजल्ट जारी करनी की तैयारी कर ली है। जुलाई तक नतीजे जारी हो सकते हैं इससे पहले पिछले साल कोरोना संक्रमर की वजह से बारवी के कोर्स में 30-40 फिजदी की कटोती की गई है। वई 6 महिने के आधार पर कोर्स को बाटा गया है। पेटरोल के कीमत 100 रुपए के तकरीबन करीब पहुँच गई है। डिपो से चोरी करके कम कीमत पर इसको चोर बाजार में बेच रहे हैं। खबर आरी है राजधानी मेर सामान पेटरोल की कीमत फिलाल 96 रुपए है। वही प्रिमियम पेटरोल की कीमत 99 रुपए के पार होने के बाद काला बाजारी और चोरी सुर हो गई है। खास तरह के किरोह पेटरोलियम कमपनियों के डिपो से निकलने वाले टेंकरों से पेटरोल डीजल की चोरी करके उसे कम कीमत पर बाजार में बेच रहे हैं। विचले दो-तीन हफ्तों से ज्यादा ऐसी गाड़ियां पक्री जा चुकी है जिन में चोरी का पेट्रोल डीजल भर कर 60-65 रुपए प्रति लीटर में बेचा जा रहा था अब चोरी को रोकने खादे विभागने मंदिर हसौद और आरंग की आसपास सभी रास्तों में मौंट प्रधेस सदॅपाध्यक्ष अतल् सवास्तों ने बयान जारी किया है इसके पाद से कंग्रिस नेताओं की उम्मीदे एक बार फिर से बढ़ गई है अटल स्रिवास्ताओं का कहना है क्रिमोख्यमंत्री भूपेज भखेल ने सूची तैयार कर ली है तो इस प्रभारी पियल पुनिया का अनुमोधन आपिक्षित रह गया है इसके पहले भी कॉंग्रेस के लीडर्स इस मसले पर अलग-अलग बयान दे चुके हैं बात करते हैं सरके गुड़ा में अंधाधुन फाइरिंग से साथ नाबालिक समेत कुल 17 लोगों की गई थी जान नवी बर्सी पर ग्रामीडों ने दिस सध्धांजली मरकाम ने कहा सरकार इनको न्याय दिलाने वाली है हाला कि मेरे को ये समझ नहीं आता है कि ये 9 साल से इन लोगों को क्या ऐसा न्याय मिल पाया है अब तक नवी बर्सी पर बीते 3 दिनों से 1000 ग्रामीड एकठा हो रहे हैं ऐसे में यहां समारक बना करके ग्रामीडों ने मृत्कों को सध्धांजली अर्पित की है बता दे कि सरके गुड़ा में 28 जून 2012 की राथ सुरक्षा बलों ने सारके गुड़ा, खोता गुड़ा और राजपेटा के खुले मैदान में बीज पंडुम मना रहे ग्रामीडों पर अन्धा दुन फाइरिंग की थी जिसमें साथ नाबालिक सहित कुल सत्रह नुर्द्योस मारे गए थे वही आज PCC चीफ मोहन मरकामने बस्तर में हो रहे प्रदर्सनों पर कहा है कि राजज सरकार के काम काच के चलते नकसली परास्त हुए है और इनको जो है न्याय दिलाने की बात की गई है पीडित परिवारों को लेकिन ये अब तक जो है 9 साल बीच चुके हैं चाहे भाजपा सरकार हो चाहे कॉंग्रेस सरकार फिलाल कोई भी सरकार इनको अभी न्याय नहीं दिला पाई है और अब बात कहते हैं एक और भीसर घट्टा के बारे में जहाँ पर साधी से लोकते समय गाज गिरने की वज़े से 16 साल की किसोरी सहित एक ही परिवार के कुल 3 लोगों की मौत की खबरे आ रही है बारे से बचने के लिए पेड के नीचे ये लोग खड़े हुए थे खबरारी है 36 गड के कवरधा में रवियार के देर साम आकास्य बिजली गिरने से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई व्रितकों में 16 साल की एक किसोरी और डो महिलाय सामिल है सभी एक साधी समारों से लोट रहे थे इसे दुरान तेज बारी सोने के कारण सभी पेड के नीचे खड़े हुए थे सूचना पर पहुँची पुलिस उन्हें डायल 112 से अस्पताल ले गई जहां रॉक्टोरे ने तीनों को मृत्गोसित कर दिया गटना पांड़ तरई छेताना छेतर का बताया जा रहा है और अब चलिए हम आपके माध्यम से थोड़ी से एक जागरूपता फैलाना चाहते है सिर के बाल अगर खड़े हो जाए या जुन जुनी होने लगे तो फोरण नीचे बैट करके कान बन कर ले या इस बात का संकेत है कि आपके आसपास बिजली गिरने वाली है जहां है वही रहे हो सगे तो पैरों के नीचे सूखी चीजे जैसे लकडी प्लास्टिक बोरा या सूखे पत्ते रख ले दोनों पैरों को आपस में सटा ले दोनों हाथों को घुटने पर रख कर अपने सिर को जमीन की तरफ जितना संबहों को जुका ले सीर को जमीन से सटने ना दे और जमीन पर कभी न लेटे बिजली से चलने वाले उपकरणों से दूर रहे तार वाले टेलिफोन का इस्तमाल ना करे खिडकियों, दरवाजे, बरामदे और छट से दूर रहे पेड बिजली को आकरसित करते हैं इसलिए पेड के नीचे कभी भी खड़े ना हो समुह में खड़े ना रहे, अलग-अलग हो जाए घर से बाहर है तो धातु से बनी वस्तों का इस्तिमाल ना करे बाइक, बिजली, या पोल, या फिर मसीन से दूर रहे कि अगर आप इन सब का उपयोग करते हैं मैंने अभी आपको बताया, तो हो सकता है जो बिजली गिरने वाली है, इनसे आप बच सकते हैं और अब प्येस्सी मेंस का नया नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है मुख्य परिक्षा 26 जुलाई से है, प्रवेस पत्र 15 तक जारी होंगे इसके लिए 143 पदों के लिए यहाँ पर फाइट करनी होगी प्येस्सी मेंस का आयोग जन 26 से 29 जुलाई के बीच होना है आयोग द्वारा जारी सूचना के मुटाबिक मुख्य परिक्षा के लिए 15 जुलाई को प्रवेस पत्र जारी किया जाएगा लोगडाउन वा कोरोना संक्रमर के बढ़ते प्रभाव को देखती वे पहले से तैती थी को ले करके 36 गर लोग से वा आयोग ने इसे इस्थगित कर दिया था 36 गर के हर जिले में 36-36 सिक्षक को पुरुसकार प्रदान किया जाना है स्कूल सिक्षा मंतरी ने इसके लिए घोशना कर दी है कोरोना लोगडाउन के दोरान बच्चों की पढ़ाई जारी रखने के लिए संचालित पढ़ाई तुहर द्वार कारिक्रम के दूसरे वर्ष की सुरवात के पूर्व समगर सिक्षक द्वारा आयोजित वेबिनार में स्कूल सिक्षा मंतरी डॉक्टर पेयम साय सिंग टेकाम ने सामिल होकर नवाचारी सिक्षकों से बच्चों की सिक्षा और सिक्षा पदरती के संबन्ध में चर्चा की उन्होंने पढ़ ही तुवार दुवार कारिक्रम की अंतरगत नीमित रूप से नीमित कक्षा लेने वाले प्रत्येक जिले के 36-36 सिक्षकों को पुरुसकार प्रदान करने की घोशना की है और अब बात कहते हैं कॉलेजों में एडमिसन के बारे में जहां पर जैसे ही बारवी की नतीजे जारी होंगे इसके साथ ही प्रत्थम वर्ष के लिए आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे खबर आ रही है विस्विद्याले द्वारा भारवी के परिक्षा परिक्षा परिणाम आने के साथ ही आवेदन लेना सुरू कर दिया जाएगा मादलय स्टार्ट मंडल अथवा CBAC दोनों में से किसी भी बोर्ड के नतीजे जारी होते ही आवेदन पोर्टल विस्विद्याले द्वारा खेलने की तयारी में है हाला कि आवेदन कब तक जारी होंगे इसके लिए CBSC, मादरिशिक्षा मंडल और ICSC बोर्ड के परिक्षा परिणाम नहीं आ जाते हैं तब तक ये जारी नहीं होंगे सभी बोर्ड के परिणाम आने और छात्रों द्वारा आवेदन किये जाने के बाद से चरयन सूची जारी कर दी जाएगी खेर दोस्तों अब आज की खबरों का सिलसला बस यह तक था वीडियो गर आपको पसंद रहा होगा तो इस वीडियो को नीचे लाइक बटन है बस आपको इस वीडियो को लाइक करना है स्वाधिसाथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दपा करके और नोटिफिकेशन को आपको इनेबल करेना है ताकि प्रति दिन की महत्रपूर खबरें इसी प्रकार से 36 कर समाचार रोजाना हम आप तक पहुँचा सकें